हलो फ्रेंड्स आज बनाएंगे हम सूजी और कॉर्ण का बहुती तेस्टी और हेल्दी नाश्टा तो मेरी हाँ पर दो कप सूजी को ग्रैंड रे जार में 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 आप पर ग्रैंड कर लिया क्योंकि मेरी हाँ पर सूजी बहुत थोड़ी मोटी थी और अदर्वाइस आप ऐस अधान सा कम गाड़ा वाला दही लिया है ध्यान रखे यह जो ज्यादा खटा ना हो और इसमें इन चमश बैसन इन सबको मेरी हाँ पर मिला लिया और डालेंगे इस पर पानी और अच्छे इसको मिक्स कर लेंगे हम बड़े तरीके से बहुत ही तेस्टी बहुत ही हेल्दी मिलाश्ता बनता है तो अच्छा से इसको मिक्स कर लिया और 15-20 मिट क्रेस को ऐसा ही छोड़ देंगे और मेरी हाँ पर लिये अमेरिकन स्वीट कॉर्ण यह बहुत ही अच्छे होते हैं इनको मिने बॉयल कर लिया और आसा निकाल लिया इसके दाने और अब क्या हो गया जोरु कर लिया और अब इसमेल लेंगे तो आप मसाले आपके टेस्क मिसमें डाली सकते हैं तो में भाचार पाउड के लियाया औरियोग को यहांपर बच्चों के लिए बना रही हूं तो थोड़ा मसाले कम डाल कर रहें और जो कॉर्ण को फोमें बॉइल किये थी उसको हम हल्का दरदरा पीस लेंगे तो यह देखी में आप पर इसको दरदरा पीस लिया है इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है हलका सा जो मीठा पनाता है अपे में जो बहुत अच्छे लगते हैं तो यह डाल देंगे हम इस पैटर में और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो यह देख यह अच्छे से एक्टिवेट हो जाएगा दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहती हो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले ओर देखिए मैं मिक्स कर लिले इस टैप के लिए होना चाहिए बहुत सादा गाड़ा भी नहीं हैं और बहुत बेह बहुत हम सुन्दर दिख तो चमच बहर कर अब डाली है इसमें बटर डाल दिया है इसमें दोस्तों आपको वीडियो अच्छे लगए कि लाइक शेर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कु न भूले तो यह देखिए मैंने आपका एक एक चमच इसमें डाल दिया है और इसको मीडियम फ्लेम पर इसको हम करना है तीन चार मिट के लिए और इसको हम एक बाकी को मैं वापिस काओंगे इसको तो यह दिखिए है है जब तक ऊपर अच्छे से पकना जाओ इसको आप फ्लिप कीजिएगा को तो मैं सब को फ्लिप कर लिया था यहां पर मीरा मॉबाइल में तो रिकौर्डिंग बन हो गए तो मैंने सब को अच्छे से दिखिग से फिलीप कर लिया था अच्छे से बन गए है ईये और कलर इसका बहुत ही अच्छा आहता बेसन और कॉइन से इसका कलर बहुत अच्छा है था बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नाशता है दोस्तों ये एवनिंगेशनिक मनाईए या लाँच बॉक्स में बच्цы के तो यह ँव्य देखे अच्छे से हमारे यह पग गए ह्फ इसने कालेंगे हम प्लेट में हैं और चैतनी से कैंगे इसे सोसे खाईए बहुत अच्छे लगते हैं बच्चों को बहुत अच्छे लगते हैं अपे तो यह देखे हमारे अपम रेडी हो गए है और ऐसे देखे मैंने आप पर ऑल डाल दिया इसमें राय के डाना डाल दिये और आप मैं आप डाल रहे हूं दोस्तों इसी से आप चीज कर लिया था यह देखिए ऐसे तो यहां पर इसके अंदर ऐसे डाल देंगे तो यह चीज कौन अपर भी बच्चों को बहुत अच्छे लगते हैं दोस्तों देखिए इस टैप का चोटी उड़ से मैंने आप इसके क्यूब साइज में कर लिया था चीज को और इसके उपर हम हलकहलका सा डाल देंगे बेटर ताकि शिपकेन है हमारी चीज मैल्ट होने के बाद और यह देखिए इसके उपर आप चाहो तो उपर से आप सेगे कॉर्ण भी डाल सकते हैं और इसके उपर देखिए मैं आप पर डाल रही हूं बेटर हलका हलका सा तो यह चीश कॉर्ण अपर भी बहुत तेश्टी लगते दोस्तों अभी मौसमें बारिश का और बहुत सारे जो है कॉर्ण मार्केट में आ गए हैं और बनाएगे और खिलाएगे सभी को बहुत अच्छे लगते हैं कॉर्ण की रेसेपी तो यह देखिए मैं इसके ऊपर चीश के ऊपर ठोड़ा की डाल दिया है बेटर और दियान रखें दोस्तों कॉर्ण को यह अपर बनाते समय गैस का फ्लेम बिल्कुल मीडियम से स्लो रखें और यह देखिए कितने अच्छे से हमारे अपर रेड़ी हो गए अंदर से चीश मैर्ट हो गई है तो यह देखिए मेरी हाप पर कुछ इस्टे इस्टायल बनाया लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा और आज की रेसेपी कैसे लगी बताइएगा तो यह देखिए मैं आप थोड़े से बड़े साइच के बनाया थे इस्टे इस्टायल और थैंक्स पॉर वाचिंग दोस्तों प्लीज फॉलो कीजिएगा अगर आप मेरा वीडियो फेस्बुक उल्द मैं प्लीज यह उर वाचिंगाएऑ वाचिंग जामाच लाचिंगा कर दोस्तों अला कर दोस्तों गजाएगा लाचिंग के लैजिएगा वाचिंग की बताईगा तोस्तों आप प्लीजिग